नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। राजस्थान में जहां एक तरफ पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट और मौजूदा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बीच सियासी जंग छिड़ी हुई है। इस सियासी जंग के बीच कांग्रेस के नए प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा लगातार बैठकें करते हुए नजर आ रहे हैं, लगातार अहम फैसले सुनाते हुए देखे जा रहे हैं। हाल ही में सुखजिंदर सिंह रंधावा ने उन विधायकों के लिए कारण बताओ नोटिस जारी किया था जो विधायक हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के लिए सम्मेलन किया गया था उनमें शामिल नहीं हुए थे, जिसमें नाम शामिल हुआ सचिन पायलट का भी। फिलहाल देखा जाए तो यहाँ पर उस मामले से अलग सुखजिंदर सिंह रंधावा ने एक अहम ऐलान कर दिया है। पायलट और गहलोत की जुबानी जंग को वह सुलझाते हुए नजर आए हैं, लेकिन साथ ही साथ जल्द से जल्द राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के दावेदारी के लिए वह जल्द ही ऐलान भी करेंगे जब मल्लिकार्जुन खड़गे, सोनिया गांधी अपना अहम फैसला सुनाएंगे। खैर, वक्त के साथ ही पता चलेगा कि आखिरकार राजस्थान में जब नवंबर के महीने में विधानसभा चुनाव होंगे तब यहां पर कांग्रेस किसे आगे करना चाहिए, पायलट या फिर गहलोत को। लेकिन यहां पर इस सियासी जंग के बीच अब सुखजिंदर सिंह रंधावा ने एक अहम ऐलान किया है। AICC की उन्होंने लिस्ट जारी कर दी है। दरअसल आपको बता दें कि सुखजिंदर सिंह रंधावा हाल ही में जयपुर पहुंचे हैं और जयपुर पहुंचकर उन्होंने यहां पर एक लिस्ट जारी कर दी है। सबसे पहले आपको अहम जानकारी दे दें कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी की जो बैठकें होंगी वह 24 से 26 फरवरी तक हो सकती हैं छत्तीसगढ़ के रायपुर में। हालांकि इस पर पार्टी की तरफ से कोई आधिकारिक ऐलान अब तक नहीं किया गया है। जहां पर मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, सचिन पायलट और साथ ही साथ यहां पर कांग्रेस सांसद shashi tharoor पर भी अहम फैसला सुनाया जा सकता है। लेकिन साथ ही साथ यहां पर सीडब्ल्यूसी के चुनाव को लेकर भी यहां पर बड़ा ऐलान किया जा सकता है। दावा यह किया जा रहा है कि स्थायी जगह शायद दी जा सकती है सोनिया गांधी या फिर राहुल गांधी को। ऐसे में रंधावा ने जो ऐलान किया है उस पर अगर रुख किया जाए तो यहां पर सुखजिंदर सिंह रंधावा ने एक बड़ा काउंटडाउन शुरू कर दिया है। AICC सदस्यों और जिला अध्यक्षों की यहां पर घोषणा कर दी गई है। इनकी लिस्ट आज कल में अब आ सकती है। कांग्रेस के राजस्थान प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा शुक्रवार को जयपुर पहुंचे। दोपहर में सर्किट हाउस में कांग्रेस के नेताओं और विधायकों से मुलाकात की और अब ये माना जा रहा है कि अब हाईकमान से लिस्ट को लेकर मंजूरी वह ले आए हैं और उसे जारी कर देंगे। 18 फरवरी को जयपुर में ही रहेंगे और शाम को फिर चंडीगढ़ के लिए रवाना हो जाएंगे। राजस्थान से तकरीबन 60 AICC प्रतिनिधियों की सूची जारी की जाएगी। महाअधिवेशन 24 से 26 फरवरी को रायपुर में होने जा रहा है।
ऐसे में जल्द से जल्द इन नामों की घोषणा होना जरूरी है। ऐसे में यहाँ पर ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्षों की घोषणा भी कर दी जाएगी और राजनीतिक नियुक्तियों की इस माह में हो सकती है। सूत्रों की माने तो 30 के करीब जिला अध्यक्षों की घोषणा की जाएगी और जयपुर शहर में दो अध्यक्ष बनेंगे, वहीं जयपुर ग्रामीण में एक विधायक को जिला अध्यक्ष बनाया जा रहा है। ऐसे में प्रदेश कांग्रेस संगठन का खाका तैयार किया जाएगा और तकरीबन अस्सी फीसदी ब्लॉक अध्यक्षों की नियुक्ति हो चुकी है। इसके अलावा मंडल और नगर अध्यक्ष भी बनाए जा रहे हैं, जिनके नाम लगभग तय हो चुके हैं। तो सुखजिंदर सिंह रंधावा लगातार यहां पर बैठक कर रहे हैं और अब मल्लिकार्जुन खड़गे के AICC पर फैसले लेने से पहले उन्होंने यहां पर यह तगड़ा ऐलान कर दिया। देखना होगा कि बीजेपी यहां पर क्या कुछ दांवपेच खेलेगी। साल 2024 में होने जा रहे हैं लोकसभा चुनाव। इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।